हेलो व्यूअर्स, स्वागत है आप सभी का मेरे YouTube channel school tuition Guruji में। बच्चों, हम कर रहे हैं क्लास एट का चैप्टर लाइट, और आज हम इसमें पढ़ने वाले हैं आँखों की देखभाल या आई केयर के बारे में। तो चलिए बच्चों, देखते हैं कि आई के बारे में आपको आपके इस वर्कशीट में क्या बताया गया है। तो बच्चों, as we all know our eyes are priceless, यानी हमारी आँखें अमूल्य हैं, इसलिए हमें इसकी देखभाल करना ज़रूरी है। अगर इसकी देखभाल हम सही तरीके से करेंगे तो हमें ये मदद करेगी, पूरी ज़िंदगी भर साथ देगी हमारा चीज़ों को देखने में और हमारे कार्य को करने में। तो इसके लिए कुछ बेसिक चीज़ें हैं जो हमें फॉलो करनी है बच्चों। सबसे पहली चीज़ क्या कहती है, we should not study in very low and very bright light, it may cause eye और हेड, यानी हम कम रोशनी में नहीं पढ़ना चाहिए, ऐसा करने से हमारे, हमारे सर में और आँखों में दर्द हो सकता है बच्चों। फिर क्या कहता है बच्चों कि regular examination of our eye should be done if the doctor advise uses of glasses, one should do the same. यानी हमें अपनी आँखों की नियमित जांच करवानी चाहिए, यदि डॉक्टर सलाह दे तो चश्मे का उपयोग भी करना चाहिए। और क्या कहता है बच्चों, do not look directly at the sun, flash light और laser, it can damage the retina. यानी सूर्य टॉर्च या लेज़र को सीधे नहीं देखना चाहिए, ऐसा करने से रेटिना को नुकसान पहुँच सकता है। फिर क्या कहता है बच्चों और, we should not rub our eyes if any dust particle fall into the eyes, then the eyes should be washed and clean with water. यानी हमें अपनी आँखों को रगड़ना नहीं चाहिए, यदि कोई भी आँखों में धूल का कण गिर जाए तो आँखों को साफ पानी से धोना चाहिए। और आगे क्या कह रहा है बच्चों, ये आगे कह रहा है wash your eyes with clean water at least three to four times a day. यानी दिन में कम से कम तीन से चार बार अपनी आँखों को साफ पानी से धोना चाहिए। फिर क्या कहता है बच्चों ये, keep the book at a normal distance while reading, if kept too close और too far away eyes damage can occur. यानी किताबों को अधिक पास या अधिक दूर रख करके नहीं पढ़ना चाहिए, क्योंकि ये भी आँखों के लिए नुकसानदायक हो सकता है। फिर क्या कहता है बच्चों, vitamin A deficiency causes a disease called night blindness, so consume vitamin A rich source food like raw carrot, cabbage and green vegetable in the maximum quantity.
यानी विटामिन ए की कमी से रतौंधी नामक रोग हो जाता है, इसलिए अपने खाने में विटामिन ए से युक्त चीज़ें जैसे कि कच्ची गाजर, गोभी व हरी सब्जियों को अधिक मात्रा में प्रयोग करना चाहिए। अब vitamin A is found also in plenty in cod liver oil, milk, yogurt, cheese, butter and in fruits like mango, papaya etcetera. यानी कि कॉड लिवर ऑयल, दूध, दही, पनीर, मक्खन, आम और पपीता इत्यादि में भी विटामिन ए भरपूर प्रचुर मात्रा में होता है, तो इनका भी हमें उपयोग करना चाहिए। अब आँखों की देखभाल के लिए एक चीज़ और दी गई है बच्चों, आपको क्या दी हुई है कि top ten super food for eyes, ये आपको बताया गया है। क्या है ये? Spinach, carrot, blueberries, strawberry, walnut, avocado, peppers, sweet potato, broccoli और आलमंड्स। ठीक है बच्चों, यानी कि आपका जैसे गाजर हो गया, पालक हो गया, अखरोट हो गया, काली मिर्च हो गया, स्वीट पोटैटो यानी शकरकंदी हो गया, बादाम हो गया, इस तरह की चीज़ें आपके सुपर फूड में आती हैं जो आपकी आँखों की देखभाल में सहायता करती हैं बच्चों। तो बच्चों ये हो गई आज की वर्कशीट कंप्लीट और वीडियो भी। आशा करता आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। Thank you.